एक चिड़ियाघर में एक आदमी गया और वहां देखा कि एक पिंजरे के बाहर लिखा था Inteligent Monkey. आदमी ने चौकीदार को बुलाया और पूछा, भाई क्या बंदर का नाम Inteligent Monkey क्यों रखा है? वॉचमैन ने कहा, साहब आप इसको कुछ खाने के लिए दो। आदमी ने उसे एक मूंगफली दी, लेकिन बंदर ने उसे पहले अपनी गांड में डाला, फिर बाहर निकाली और खा गया। आदमी ने हैरत से पूछा, अबे इसमें बुद्धिमान वाली क्या बात है? चौकीदार मुस्कुराता हुआ समझता है, साहब आपके आने से पहले यहां एक अंग्रेज आया था। उसने बंदर को एक पूरा आंब खाने के लिए दिया। बंदर ने घुटला समेत हमें आंब को खा लिया। जब वो टट्टी करने गया तो घुटली उसकी गांड में फंस गई। इसलिए अब ये हर चीज को अपनी गांड में डाल के चेक करता है कि गांड से निकल जाएगी या नहीं। आदमी को बंदर की समझदारी पर बड़ी खुशी हुई और वो चला गया। कुछ महीने बाद वो वापस आया, लेकिन इस बार पिंजरे पे लिखा था डबल Inteligent Monkey. आदमी ने चौकीदार को बुलाया और पूछा, यहां पर डबल इंटेलिजेंट बंदर क्यों लिखा है? वॉचमैन ने मुस्कुराते हुए कहा, इससे कुछ खाने के लिए दो। आदमी ने उसे एक केला दिया। बंदर ने पहले पानी में डाला, फिर अपनी गांड में डाला और फिर खा लिया। आदमी ने हैरान होकर पूछा, ऐसा क्यों? वॉचमैन ने कहा, साहब आपके जाने के बाद वो अंग्रेज दोबारा आया। इस बार उसने इसको जलती हुई सिगरेट दी। जब बंदर ने अपनी गांड में जलती हुई सिगरेट डाली तो इसकी गांड जल गई। तब से ये हर चीज को पहले बुझाया के चेक करता है, फिर साइज देखता है और फिर खा लेता है।